बिग बैश लीग नामक क्रिकेट खेल में वर्ष 2024 में ADELAIDE STRIKERS और होबार्ट हरिकेन्स नामक दो टीमों के बीच मैच होगा। ADELAIDE STRIKERS और होबार्ट हरिकेन्स के बीच क्रिकेट मैच होने वाला है। यह मैच ऑस्ट्रेलिया के एडिलेड ओवल मैदान पर खेला जाएगा। पिछली बार ये दोनों टीमें एक ही स्टेडियम में एक दूसरे के खिलाफ खेली थीं। ADELAIDE STRIKERS ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। होबार्ट हरिकेन्स ने बल्लेबाजी करते हुए दो सौ उनतीस रन बनाए। फिर ADELAIDE STRIKERS बल्लेबाजी करने आए और 230 रन बनाकर मैच जीत लिया। ADELAIDE STRIKERS के दो खिलाड़ियों, मैथ्यू शॉर्ट और क्रिस लिन ने वास्तव में अच्छा खेला। मैथ्यू शॉर्ट ने 100 रन बनाए और प्लेयर ऑफ the match बने, जबकि क्रिस लिन ने चौंसठ रन बनाए। कल ADELAIDE STRIKERS और होबार्ट हरिकेन्स के बीच क्रिकेट मैच है। ADELAIDE STRIKERS ने बिग बैश लीग में अपने पिछले चार मैच जीते हैं, लेकिन होबार्ट हरिकेन्स उनकी जीत का सिलसिला खत्म करना चाहता है। यदि आप जानना चाहते हैं कि कौन सी टीम जीतेगी तो आप व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या स्क्रीन पर उल्लिखित TELIGRAM चैनल से जुड़ सकते हैं। वे आपको मैच शुरू होने से आधे घंटे पहले बता देंगे। TELIGRAM चैनल पर आप अन्य मैचों के शुरू होने से पहले उनकी भविष्यवाणी भी प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए यदि आप जानना चाहते हैं कि कौन जीतेगा तो इंतजार न करें और राघव क्रिकेट विश्लेषण से जुड़े। आइए अब मैच शुरू होने से पहले उसका विश्लेषण करें। ऑस्ट्रेलिया में एडिलेड ओवल नाम की जगह पर एक क्रिकेट मैच हो रहा है। इसकी शुरुआत 9 जनवरी मंगलवार को दोपहर दो बजकर दस मिनट बजे होगी। यह इस मैदान पर खेला जाने वाला बेहतरवां मैच है। पिछले खेलों में 41 मैच पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते थे और 31 मैच दूसरे बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते थे। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम का औसत स्कोर एक सौ छियासठ रन है। इस मैदान पर सर्वाधिक स्कोर बनाने का रिकॉर्ड सिडनी थंडर टीम के नाम है, जिन्होंने 232 रन और पाँच विकेट हासिल किए हैं। सबसे कम स्कोर का रिकॉर्ड ADELAIDE STRIKERS टीम के नाम है। उनके सभी खिलाड़ी सत्तासी रन पर आउट हो गए थे। आइए देखें कि दोनों टीमों के लिए कौन खेलेगा और कौन से महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं जो अच्छी बल्लेबाजी और गेंदबाजी कर सकते हैं। ADELAIDE STRIKERS के लिए मैथ्यू शॉर्ट खेल की शुरुआत करेंगे और रयान गिब्सन उनकी मदद करेंगे। क्रिस लिन तीसरे खिलाड़ी होंगे। उसके बाद Adam Hose, Colin de Grandhomme, Thomas Kelly, Harry Nielsen, Rashid Khan, Wes Agar, Harry Conway और हेनरी थॉर्नटन होंगे। एक तरफ सेलेब ज्वेल नाम का शख्स है जो होबार्ट हरिकेन्स नाम की टीम के सामने परफॉर्म कर रहा है। बेन मैकडरमोट भी सेलेब ज्वेल को चीयर कर रहे हैं। दूसरी तरफ अलग अलग खिलाड़ी हैं जिन्हें नंबर दिए गए हैं। मैथ्यू वेड नंबर तीन, जैक क्रॉली नंबर चार, टिम डेविड नंबर पाँच, आसिफ अली नंबर छः, मिशेल ओवेन नंबर सात, फहीम अशरफ नंबर आठ, नाथन एलिस नंबर नौ, पैट्रिक डूले नंबर दस और रिले हैं। मेरेडिथ ग्यारहवें नंबर पर है। एक खेल में दो टीमें एक दूसरे के खिलाफ खेल रही होती हैं। प्रत्येक टीम में महत्वपूर्ण खिलाड़ी होते हैं जो अपनी टीम को जीत दिलाने में मदद करते हैं। एक टीम में Matthew Short, Chris Lynn, McAllister Wright, Caleb Jewell और डेविड पायने जैसे खिलाड़ी हैं जो गेंद को हिट करने में अच्छे हैं।
दूसरी टीम में रूम्स बॉयस, मैनाथन एलिस और रिले मेरेडिथ जैसे खिलाड़ी हैं, जो गेंद को सटीक रूप से फेंकने में अच्छे हैं। आइए देखें कि जब दोनों टीमें एक दूसरे के खिलाफ खेलीं तो उनका प्रदर्शन कैसा रहा। उन्होंने कुल 20 मैच खेले हैं। ADELAIDE STRIKERS ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पांच मैच जीते और बाद में बल्लेबाजी करते हुए सात मैच जीते। होबार्ट हरिकेन्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए चार मैच जीते और बाद में बल्लेबाजी करते हुए चार मैच जीते। अब इस जानकारी के आधार पर आपके अनुसार कौन सी टीम जीतेगी? अब आइए देखें कि दोनों टीमें अपने हालिया मैचों में कैसा प्रदर्शन कर रही हैं। इन पांच मैचों में ADELAIDE STRIKERS ने एक गेम जीता और होबार्ट हरिकेन्स ने तीन गेम जीते। दोनों टीमें अपना हालिया गेम हार गईं। हम आपको बताएंगे कि कल कौन सी टीम मैच जीतेगी। इसका पता लगाने के लिए आप स्क्रीन पर दिख रहे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। वे आपको खेल शुरू होने से 30 मिनट पहले बताएंगे कि कौन सी टीम जीतेगी और कौन सी टीम हारेगी। आप सभी खेलों के शुरू होने से पहले पूर्वानुमान प्राप्त करने के लिए हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं। इंतजार न करें, अभी RAGHAV CRICKET ANALYSIS से जुड़े। हमारे क्रिकेट विशेषज्ञ के अनुसार ADELAIDE STRIKERS के जीतने की संभावना चौवन परसेंट है और HOBART HURRICANES के जीतने की संभावना छियालीस परसेंट है। विजेता टीम HOBART HURRICANES हो सकती है। आपके अनुसार कल का मैच कौन सी टीम जीतेगी? हमें टिप्पणियों में बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह आप सबसे पहले हमारे नए वीडियो देख सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि कौन सी टीम जीतेगी और कौन सी टीम हारेगी। हम आपको अगले वीडियो में देखेंगे। देखने के लिए धन्यवाद।